प्यारे बच्चों, आज मैं आपको आपकी पुस्तक है क्षितिज, उसका फ़र्स्ट लेसन है सूरदास। सूरदास के द्वारा रचित सुरसागर में संकलित भ्रमर गीत किससे लिए गए चार पदों की व्याख्या सहित मैं आपको समझाऊँगी। ध्यान से सुनना और हाथ में अपनी पेंसिल ज़रूर रखना, ठीक है? तो जो ये भ्रमर गीत है, ये सूरदास के द्वारा रचित सूरसागर, जो उनकी पुस्तक है सूरसागर में संकलित था, जो भ्रमर गीत से लिए गए चार पदों में गोपियों के विरह भाव को प्रकट किया गया है। ये जो भ्रमर गीत है से लिए गए चार पदों में गोपियों के विरह भाव को प्रकट किया गया है। अब सबसे पहले समझो कि ये भ्रमर गीत है क्या। भ्रमर गीत शब्द भ्रमर और गीत दो शब्दों से मिलकर बना है। किन शब्दों से? भ्रमर और गीत दो शब्दों से मिलकर बना बना है। भ्रमर छह पैर वाला एक कीट है जिसका रंग काला होता है, इसे हम भंवरा भी कहते हैं। इसलिए भ्रमर गीत का शाब्दिक अर्थ है भंवरे का गान, यानी भ्रमर संबंधी गान या या भ्रमर को लक्ष्य करके लिखा गया गान, ठीक है। भ्रमर गीत का जो शाब्दिक अर्थ है वो भंवरे का गान है, यानी कि भ्रमर को लक्ष्य करके लिखा गया गान। जब श्री कृष्ण ने मथुरा से निर्गुण ब्रह्मा संबंधी ज्ञान उद्धव को देकर ब्रज क्षेत्र में भेजा था ताकि विरह वियोग की आग में झुलस रही जो गोपियाँ हैं वह संदेश देकर समझा सके। वे श्री कृष्ण के प्रति अपने प्रेम भाव को भुलाकर योग साधना में लीन हो लीन होना ही उनके लिए उचित था। तब गोपियों को उद्धव की बातें कड़वी लगी थी। वे उद्धव को बुरा भला कहना चाहती थी, लेकिन मर्यादावश वे ऐसा कह नहीं पाती। तो उन्हीं की बातचीत के दौरान संयोगवश एक भंवरा उड़ता हुआ वहाँ से गुजरा। गोपियों ने झट से भंवरों भंवरे को संकेत कर अपने हृदय में व्याप्त सारे गुस्से को उद्धव को सुनाना आरंभ कर दिया। उद्धव का रंग भी भंवरे के समान काला था। इस प्रकार भ्रमर गीत का अर्थ है उद्धव को लक्ष्य लक्ष्य करके लिखा गया गान। कहीं कहीं गोपियों ने श्री कृष्ण को भी भ्रमर कहा है।
ठीक है बच्चों, अब मैं आपके सरलार्थ की हिंदी बता रही हूँ। पहले इसके बारे में जो था, ये कहाँ से लिया गया था, किसके द्वारा, किस पुस्तक में, ये सारी चीज़ें मैंने बता दी है कि सूरदास के द्वारा रचित सूरसागर सूरसागर में भ्रमर गीत से लिया गया है। ये चार पद लिए गए हैं जिसमें गोपियों के विरह का भाव को प्रकट किया गया है। तो सुनो, उद्धव तुम हो अति बड़भागी। तो गोपियाँ उद्धव की प्रेमहीनता पर व्यंग करती हुई कहती है, उस पर कटाक्ष करती हुई कहती है, हे उद्धव, तुम तो सचमुच बड़े भाग्यशाली हो। ये जो लाइन है, तुम हो अति बड़ भागी, तुम तो बड़े भाग्यशाली हो। कैसे हो भाग्यशाली? ये उस पर कटाक्ष किया गया है किसके द्वारा? गोपियों के द्वारा। किसको कहा गया है? उद्धव को। अपरस रहत अछूते, अपरस होता अछूता, अछूते रहे स्नेह तगाते। तुम अछूते रहे, किससे अछूते रहे? प्रेम के बंधन से पूरी तरह तुम अछूते रहे। नाहिन मन अनुरागी, और तुम्हारा मन किसी के प्रेम में डूबा भी नहीं। तुम श्री कृष्ण के कहने का भाव यह कि तुम श्री कृष्ण के निकट रहकर भी उसके प्रेम के बंधन से पूरी तरह मुक्त हो। उसके प्रेम के बंधन में तुम बिल्कुल नहीं रमे। अब अपनी इसी बात को वो उदाहरण के द्वारा समझाना चाहती है। पुर इनी, पुर इनी पात होता है कमल का पत्ता। पुर इनी पात रहत जल भीतर। जैसे कमल का पत्ता सदा पानी में रहता है, रहत जल भीतर, जल के अंदर रहता है, भीतर रहता, ता रस देह न दागी, पर फिर भी उस पर जल का एक भी दाग नहीं लगता। ता रस, रस होता जल, देह शरीर न दागी, दाग नहीं लगता। वो जल के अंदर रहता फिर भी उसके अंदर उसके मतलब दाग नहीं लगता, जल का एक भी दाग नहीं लग पाता, उस पर जल की एक भी बूंद नहीं ठहरती। अब वो आगे क्या करिए, जो जल माह तेल की गागरी, तेल की मटकी को जल में डुबोने से, जो जल माह, जल की, जल में किसको डुबाएँगे? तेल की गागरी को, बूंद न ताको लागी, उस पर जल की एक भी बूंद नहीं ठहरती। अगर हम तेल की मटकी को जल के अंदर डुबोएँगे तो उसके अंदर पानी की एक भी बूंद नहीं ठहरेगी।
उसी प्रकार इन दोनों उदाहरणों का कहने का भाव क्या है? इसी प्रकार तुम भी श्री कृष्ण के निकट रहते हुए भी उनसे प्रेम नहीं करते और उनके प्रभाव से सदा मुक्त रहे हो। समझ गए दोनों लाइनों की? जिस प्रकार कमल का पत्ता जल के अंदर रहकर भी उसके उसके ऊपर कोई भी जल का दाग नहीं लगता, जल के अंदर है लेकिन उसके ऊपर कोई दाग नहीं लग रहा। और ऐसे ही अगर तेल की मटकी को हम पानी के अंदर डुबोएँ तो उस पर पानी की एक भी बूंद नहीं जाती उसके अंदर। उसी प्रकार तुम भी श्री कृष्ण के साथ रहकर भी उस, उनके प्रेम, उनसे प्रेम नहीं करते, उनके प्रभाव से सदा मुक्त रहे। अब आगे है, प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, दृष्टि रूप परागी। प्रीति नदी यानी कि तुमने आज तक कभी भी प्रीत रूपी नदी में, प्रेम रूपी नदी में पाँव न बोरियो, बोरियो माने डुबोना, तुमने प्रेम रूपी नदी में अपना पैर नहीं डुबोया। दृष्टि न रूप परागी, और तुम्हारी दृष्टि किसी के रूप को देखकर भी उसमें उलझी नहीं। ना ही तुमने प्रीत रूपी, प्रेम रूपी नदी में अपना पैर पैर डुबोया है, और तुम्हारी दृष्टि भी किसी के रूप को देखकर उस पर, उसमें उलझी नहीं। सूरदास जी कहते हैं अब अबला हम भोरी। अब ये गोपियाँ क्या कहती हैं? हम तो भोली भाली अबलाएँ हैं, अबला हम भोरी, भोरी यानी भोली भाली, हम तो भोली भाली अबलाएँ हैं जो श्री कृष्ण के आगे है गुर चाटी जो पागी। हम भोली भाली अबलाएँ हैं। कैसे हम भोली भाली अबलाएँ हैं? क्योंकि हम श्री कृष्ण के प्रेम में उसी प्रकार उलझ गई हैं जैसे गुड़ चाटी, चींटी गुड़ पर आसक्त होकर जो पागी उस पर चिपट जाती है। चींटी गुड़ पर आसक्त होकर उस पर चिपट जाती है और फिर उसे से छूट नहीं पाती और आखिर में वो अपना प्राण ही त्याग देती हैं। हम भी श्री कृष्ण के प्रेम में ऐसे ही उन चींटियों की भांति रम गए हैं। हम अपने प्राण त्याग देंगे लेकिन श्री कृष्ण को अपने हृदय से, अपने दिल से नहीं निकालेंगे। समझ आया?
अब पेंसिल से जहाँ मैं लाइन बता रही हूँ उस पर लगाना। नाहिन मन अनुरागी, ठीक है, नाहिन मन अनुरागी, इसमें कौन सा अलंकार है? नए नए किया आवर्ती बार बार हो रही है तो इसलिए इसमें क्यों कौन सा है? अनुप्रास। किसी वर्ण की बार बार आवर्ती हो तो वहाँ कौन सा अलंकार होगा? अनुप्रास। ऐसे इससे आगे है पुर इनी पात रहत, पुर इनी पात में पै की आवर्ती के कारण और पात रहत में तय की आवर्ती के कारण यहाँ पर भी अनुप्रास अलंकार है। अब देखो रूपक अलंकार, प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, प्रीति प्रेम रूपी नदी, जहाँ रूपी विग्रह करने के बाद रूपी आए, ठीक है, वहाँ कौन सा अलंकार होगा? रूपक। तो प्रीति नदी में कौन सा अलंकार है? रूपक अलंकार। और उदाहरण का आपको पता ही है, उदाहरण कहाँ दिया गया? उदाहरण यहाँ दिया गया है, जो जल माह तेल की गागरी बूंद न ताको लागी। यह हमारा कौन सा अलंकार है? उदाहरण अलंकार। उदाहरण देकर किसी बात को स्पष्ट करना, ठीक है। लगा लिया सभी ने। और मेन बात जो है इसमें कौन सी भाषा का प्रयोग किया गया है? ब्रज भाषा का। और इसमें कौन सा भाव है? व्यंग का भाव है, ठीक है। और गुण कौन सा है? माधुर्य गुण है। रस कौन सा है? श्रृंगार में वियोग रस है, ठीक है। और शक्ति कौन सी? शब्द शक्ति लक्षणा, क्योंकि यहाँ पर कटाक्ष किया गया है, ठीक है। और इसमें और कौन सा अलंकार है? फर्स्ट लाइन में ही कौन सा अलंकार है? वक्रोक्ति, ठीक है। ये आपका काव्य सौंदर्य हो जाएगा, ठीक है।